हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा तीन की सामाजिक अध्ययन की किताब meri dilli का पाठ बारह। तो बच्चों पाठ बारह है दिल्ली के बच्चों के खेल। तो बच्चों आपने ये पाठ पढ़ा ही होगा, आज हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, इस पाठ में आपने जिन खेलों के बारे में पढ़ा है आपके इलाके में उनका क्या नाम है? तो बच्चों इसका आंसर है अक्कड़ बक्कड़, आंख मिचोली, कौड़ा जमाल शाही, चील झपट्टा, किलकिल कांटा, बिट्टी गिट्टे, पोसम्पा भाई पोसम्पा। तो ये सभी खेलों के नाम हैं। अगला क्वेश्चन है, इन खेलों को अपने स्कूल में खेलो और बताओ कि आपको कौन सा खेल सबसे अच्छा लगा। तो इसका आंसर है, सभी छात्र अपने स्कूल में इन खेलों को खेलें और सबसे अच्छे खेल का नाम लिखें। तो बच्चों जो भी खेल आपको तब अच्छा लगेगा आप उस खेल का यहाँ नाम लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसी एक खेल को खेलने के नियम बताइए। तो बच्चों पोसम्पा भाई पोसम्पा को पहले बिट्टी या सुरंग लाल घोड़ी कहते थे। इस खेल में दो बच्चे सरदार या मुखिया बन जाते हैं। वे एक दूसरे के हाथ पकड़कर इस तरह ऊपर उठा लेते हैं मानो दरवाजा हो। बाकी बच्चे लाइन बनाकर उस दरवाजे के नीचे से निकलते रहते हैं। सब गाना गाते हैं, पोसम्पा भाई पोसम्पा, लाल किले पर क्या हुआ, सौ रुपए की घड़ी चुराई, अब तो जेल में जाना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा। तो ये गाना गाते रहते हैं। पड़ेगा कहते ही दोनों सरदार हाथ नीचे कर लेते हैं और एक बच्चा फंस जाता है। उसे एक सरदार अपनी टोली में ले लेता है। इस तरह एक एक करके सारे बच्चे दोनों सरदारों की टोलियों में चले जाते हैं। फिर एक सरदार जूता उछालता है। जूता सीधा गिरा तो उसकी टोली सवार बनती है। सवार टोली के बच्चे दूसरी टोली को घोड़ा बनाकर उसकी सवारी करते हैं। अब देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, क्या खेलों में नियम कायदे होने चाहिए या नहीं, कारण भी बताइए। तो बच्चों इसका आंसर है, खेलों में नियम कायदे अवश्य होने चाहिए, क्योंकि नियम कायदे में खेलने से बच्चे समझते हैं कि सभी बच्चे समान रूप से महत्वपूर्ण हैं। इसमें बच्चों में अनुशासन और स्वस्थ एवं सकारात्मक प्रतिस्पर्धा की भावना पनपती है।
अगला क्वेश्चन है, मान लीजिए कि आप कोई खेल खेल रहे हैं, एक खिलाड़ी नियम नहीं मान रहा है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे? तो इसका आंसर है बच्चों, यदि कोई खिलाड़ी नियम नहीं मान रहा है तो हम अन्य खिलाड़ियों से इसका विरोध करने के लिए कहेंगे। साथ ही जो खिलाड़ी नियम का उल्लंघन कर रहा है उसे भी स्पष्ट रूप से नियम का पालन करने के लिए कहेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नीचे दिए गए चित्रों में कुछ खेल दिखाए गए हैं, इनके नाम लिखिए। तो बच्चों, पहले चित्र में गेम है कैरम बोर्ड, दूसरा है यहाँ पर बच्चे बैट और बॉल के साथ खेल रहे हैं, तो ये कौन सा गेम है? क्रिकेट। तीसरे चित्र में जो लड़का है वो क्या खेल रहा है? गिल्ली डंडा। अगले चित्र में बच्चों ये कौन सा गेम है? अक्कड़ बक्कड़। ये चित्र है बच्चों पोसंपा गेम का और सबसे आखिरी चित्र है खो खो गेम का। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.